जै मातारानी दोस्तों, आज हम सुनेंगे श्री दुर्गा सक्तष्टी का बारवा अध्याई देवी चरित्रों के पाठ का महात्मे देवी बोले ये देवताओं, जो पुरुष इन स्तोत्रों द्वारा एका ग्रचित होकर मेरी स्तोती करेगा उसके संपूर्ण कष्टों को निसंदे हर लूंगी, वदु कैट भब के नाश, महिशा सुर के वद और शुम्भ तथा निशुम्भ के वद की जो मनुष्य कथा कहेगें, मेरे महात्मे को अश्टमी, चतुर्दशी वन अवमी के दिन एका ग्रचित से भक्ति पूर्वक सुनेगें, उनको कभी कोई ना होगा, इसलिए प्रतेत मनुष्य को भक्ति पूर्वक मेरे इस कल्यान कारक महात्मे को सदा पढ़ना और सुनना चाहिए, मेरा यह महात्मे महमारी से उत्पन हुए संपूर्ण उपद्रवों को एवन तीन प्रकार के उत्पातु को शांत कर देता है, जिस घर वा मंदि पूजा, होम तथा महोत्सवों में मेरा यह चरित ऐसा हवन या पूजन मनुष्य जानकर या बिना जाने करे, मैं उसे तुरंत ग्रहन कर लेती हूँ, और शरत काल में प्रत्येक वर्ष जो महापूजा की जाती है, उनमें मनुष्य भक्ति पूर्वक मेरा यह महात्मे सुन कर मनुष्य निर्भय हो जाता है, और महात्मे के श्रवन करने वालों के शत्रु ननश्ट हो जाते हैं, तथा कर्यान की प्राप्ति है, और उनका कुल आनंदित हो जाता है, सब कष्ट शान्त हो जाते हैं, तथा भयंकर स्वपन दिखाई देना, तथा घरेलो दुख इक्य करवाने वाला है। मेरा यहमा हात में मनुष्यों को मेरी जैसी सामर्थी की प्राप्ति करवाने वाला है। वैसी प्रसन में इस चरित्र के सुनने से हो जाती हूँ। यह महत में श्रवन करने पर पापों को हर लेता है, तथा आरोग ये प्रदान करता है। मेरे प्रादुर्भाव का कीर्तन दुष्ट प्रानियों से रक्षा करने वाला है। युद्ध में दुष्ट दैत्यों का सनहार करने वाला है। इसके सुनने से मनुष्य को शत्रों का भै नहीं रहता। ये देवताओं, तुमने जो मेरी स्तूती की है, अथवा ब्रह्मा जी ने जो मेरी स्तूती की है, वहां मनुश्यों को कल्यानमाई बुद्धी प्रदान करने वाली है। मनुश्यों मेरे इस चरित्र को स्मरन करने से संकट से मुक्त हो जाता है, मेरे प्रभाव से सिंग, चोर या शत्रु इत्यादी दूर भाग जाते हैं और पास नहीं आते। पहले की तरह यग्यभाग का उपभोग करने लगे और उनको अपने अधिकार फिर से प्राप्त हो गए। तथा युद्ध में देवताओं के शत्रों शुम्भ वनिशुम्भ के देवी के हाथों मारे जाने पर बाकी बच्चे हुए राक्षस पाताल को चले गए। इस प्रकार भगवती अंबिका नित्य होती हुई भी बार बार प्रकट होकर इस जगत का पालन करती है इसको मोहित करती है। जन्म देती है और प्राथना करने पर सम्रिद्धी प्रदान करती है। लक्ष्मी का रूप बनाकर स्थित हो जाती है। तथा अभाव की समय दरिद्रता बनकर बिनाश का कारण बन जाती है। पुष्प, धूप और गंध आदी से पूजन करके उसकी स्तूती करने से वहधन इवंपुत्र देती है। और धर्म में शुब बुद्धी प्रदान करती है। आप सभी को दुर्गा अश्टमी की हार्दिक शुभ कामनाएं। झाएं। झाल झाल